क्वेश्चन नंबर वन हो गया क्या? हो गया? क्या था? Parallel capacitor charged and this disconnected from source of steady EMF. The plates are then drawn further apart. Again it is connected to same source. The potential, अच्छा ठीक है, तो पोटेंशियल तो सेम ही रख दिया। पहले इस पर कुछ चार्ज आ गया होगा, मान लो क्यू या सी चार्ज आ गया होगा, प्लस माइनस, है ना। फिर क्या किया, फिर इनको दूर कर दिया। दूर कर दिया तो क्या होगा, कैपेसिटर चार्ज तो वही रहेगा, सी प्लस माइनस, सी बदल चुका होगा लेकिन अब, है ना, लेकिन जो चार्ज की पुरानी वैल्यू थी वो तो वही रहेगी। लेकिन अब सी का क्या हुआ होगा, सी की वैल्यू होती है epsilon naught A by D, है ना, और डी की वैल्यू आपने बढ़ा दी तो सी आपका कम हो गया होगा, but the value of charge वो सेम रहेगी, ठीक है। तो अब क्या होगा, चा, चार्ज की वैल्यू मान लो पहले क्यू आ गई थी तो अभी भी क्या रहेगी, क्यू के बराबर ही, लेकिन अब सी क्या हो गया आपका, कम हो गया, तो अब जो नया चार्ज आएगा वो नया सी के बराबर होगा, और नया सी थोड़ा कम हो चुका है तो क्यू की वैल्यू थोड़ी कम होगी, तो मतलब चार्ज यहाँ से बैटरी में फ्लो करेगा, समझ गए, ठीक है। The potential difference across the plate increases. अच्छा, सोर्स लगाने के बाद तो पोटेंशियल सेम ही हो जाएगा भाई। जैसे मान लो एक बैटरी है, एक कैपेसिटर है, इसको आपने किसी बैटरी we से चार्ज किया, फिर आपने इसका सी को कर दिया मान लो सी बाई टू, ठीक है, अब बैटरी वही लगा दी तो पोटेंशियल डिफरेंस तो सेम ही आ जाएगा ना, बैटरी के बराबर। The charge from the capacitor flows into the source, ये बात हो गई थी ना, when the capacitor is reconnected more charge is drawn. Electric field के बारे में बात हो रही है, तो पहले यहाँ पर डी डिस्टेंस थी मान लीजिए, अब यहाँ पर टू डी डिस्टेंस है, तो यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड पहले थी v बाई डी, अब कितनी हो जाएगी v बाई टू डी, तो इलेक्ट्रिक फील्ड बदल जाएगी, कोई दिक्कत की बात तो नहीं, कम हो जाएगी, ठीक है। इंक्रीज कर रहा है जबकि डिक्रीज कर जाएगी, तो आंसर वांसर आगे होंगे, सबको समझ में आ रहा है, ठीक है। आंसर दिए हुए हैं ये, अच्छे तो आंसर हटा दें, लो आंसर हटा देता हूँ। क्या करना था हैं, अबे यार लो बिना आंसर वाली लो। चलिए पहला हो गया था, अब इसमें पूरा भर के आएगा, ठीक है। तो पहले का आंसर आ गए थे आपके, ठीक है। सेकंड पर चले, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर टू, अब आंसर नहीं दिए हुए, अब बताओ आंसर, ठीक है भाई। किशोर कांत शर्मा, अच्छा इनका तो आंसर आ गया था ये भी पिछले सवाल का। और जय प्रियदर्शी का मैं आंसर देख रहा हूं, आंसर बताओ। तो अभी देखो क्या दिया, two infinitely long thin parallel wires are separated by point one metre carrying current this magnetic field at a point which is at a distance of point one metre.
दूसरे पे, हाँ, ये point one metre separation parallel wires के बीच में भी पॉइंट वन मीटर। तो उसने कहा है कि दो केसेस में आपको मैग्नेटिक फील्ड बतानी है, जब करंट सेम डायरेक्शन में चल रही है तो मैग्नेटिक फील्ड कितनी आएगी और अपोजिट डायरेक्शन में चल रही है तो करंट कितनी आएगी। तो कैसे करेंगे इसको? पंद्रह सेकंड लो, डायग्राम बताओ। एक ए बी भी आ चुका है और बी सी भी आ चुका है। कैफ का आंसर है ए बी, ए बी ही है। तो बहुत सिंपल सा सवाल है, देखो ऐसे करके दो वायर लगाओ आप, तो एक क्रॉस सेक्शन ऑफ वायर दिखा रहे हैं, एक वायर ये है मान लो और दूसरा वायर ये है, दोनों में सेम डायरेक्शन में करंट जा रही, ठीक है। वायर ऐसे है जैसे ये पेन रख दिया गया, इनके बीच का सेपरेशन आपको कुछ दिया है जीरो पॉइंट वन मीटर के बराबर, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं। अब हमने कहा कि अगर पॉइंट, अब दोनों वायर से पॉइंट वन मीटर की दूरी पर जाना है तो या तो पॉइंट इधर मिलेगा या पॉइंट इधर मिलेगा, तो ये पॉइंट ले लो या ये पॉइंट ले लो। तो अभी इस वायर की वजह से मैग्नेटिक फील्ड किधर आएगी, इनटू दी बोर्ड करंट की दिशा में उंगली, अंगूठा रखो, उंगलियों से धक्का मारो तो मैग्नेटिक फील्ड क्या आ जाएगी, इसके परपेंडिकुलर, ठीक है, ये मैग्नेटिक फील्ड आ गई। इसकी वजह से किधर को आएगी, इसके परपेंडिकुलर, तो इनके बीच का एंगल कितना होगा, ये भी पॉइंट वन है, ये भी पॉइंट वन है, इनके बीच का एंगल कितना है, सिक्सटी डिग्री है। तो अगर दो लाइनों के परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करोगे तो उनके बीच का एंगल भी सिक्सटी डिग्री रहेगा। तो आंसर क्या बताओगे आप, two B cos thirty, sixty by two, ठीक है। बी की वैल्यू कहां से लोगे, लॉन्ग वायर की वजह से, mu naught I by two pi R cos thirty. ये तो कब आ गए, जब मैग्नेटिक फील्ड के करंट के डायरेक्शन क्या थे, सेम थे। इक्विलेटरल ट्रायंगल बनेगा, बहुत ही बढ़िया, ए बी आंसर आ चुका है। क्वेश्चन साक्षी सर क्वेश्चन वन का ऑप्शन डी बता दीजिए। ठीक है बेटा, बता रहे हैं अभी एक मिनट है ना। अब अगर इसे मान लो करंट अपोजिट डायरेक्शन में होती किसी एक में, तो मैग्नेटिक फील्ड पूछेगा, तो एक जगह मान लो क्रॉस करंट भेज दिया आपने, एक जगह डॉट करंट भेज दी, यहीं पर पॉइंट ले लो कोई भी, इसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड क्या आएगी, इसके परपेंडिकुलर आ जाएगी, है ना, नाइन्टी डिग्री पर। इस वाले की वजह से किधर को आएगी मैग्नेटिक फील्ड, किधर को आ जाएगी, इधर को आ जाएगी, इसके परपेंडिकुलर, इस वाली लाइन के परपेंडिकुलर। अब बीच का एंगल क्या होगा, अब एक सौ बीस हो जाएगा। ये फील आ रहा है ना एक सौ बीस वाला, इसको आज आराम से बना के देखना, ये बी आ गया, ये बी आ गया, तो नेट मैग्नेटिक फील्ड क्या आ जाएगी, तो आप लिखोगे टू बी कॉस सिक्सटी, तो वो बी के बराबर ही आ जाएगी, ठीक है। तो ये बी की वैल्यू यहां पर छुपी हुई है। आंसर आ गए थे सब लोगों के, ठीक है। मैं, किसी ने मुझसे कहा था, साक्षी ने, वन का ऑप्शन डी, वन का ऑप्शन डी देख लेते हैं। The electric intensity between the plate increases during the drawing part of the plate.
अच्छा यहाँ है drawing part of the plate. तो अभी capacitor charge then disconnected, the plates are then drawn further apart. यहीं तक की सिचुएशन पर बात हो रही है, ठीक है ना। ये सवाल पढ़ लो, देखो कैपेसिटर प्लेट था, इसको कुछ चार्ज किया गया, इस पर चार्ज आ गया क्यू, इस पर चार्ज आ गया माइनस क्यू, बैटरी हटा दी गई। बैटरी हटाने के बाद आप इन्हें क्या कर रहे हो, दूर ले जा रहे हो। तो उसने कहा है कि इस दौरान यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड का क्या हुआ, इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ी या घटी? घटी कैसे? डिस्टेंस पर इलेक्ट्रिक फील्ड कहाँ डिपेंड करती है? इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पर इस चार्ज की वजह से और इन दोनों चार्ज की वजह से कितनी आएगी, Q by two epsilon naught A into two के बराबर। और चूँकि क्यू की वैल्यू सेम है तो इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पर इस दौरान रहेगी कांस्टेंट। अरे रहेगी यार, इलेक्ट्रिक फील्ड थोड़ी बढ़ेगी, इलेक्ट्रिक फील्ड सेम रहेगी, ठीक है। कब तक? जब ड्रॉन अपार्ट की बात हो रही, ड्रॉन अपार्ट, जब इनको सेम चार्ज रखते हुए प्लेटों को दूर करोगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड किसी शीट की वजह से इंडिपेंडेंट ऑफ डिस्टेंस होती है। ठीक है भाई साक्षी जी, ठीक है, ओके, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, बढ़े, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू के आंसर आ गए आप लोगों के भी आ गए भाई। आंसर अपने आप निकाल लेना, कैलकुलेशन मैं नहीं कर रहा हूँ, कर भी दूँगा कोई फायदा नहीं है ना भाई। इसमें वैल्यू रख दें चाहो तो, आप कहो तो। तो बी की वैल्यू तो two into ten to the power minus seven, current की वैल्यू आपको दी गई थी कहीं दस एम्पियर, आर की वैल्यू पॉइंट वन है, ये तो बी की वैल्यू आ जाएगी। इसमें टू कॉस थर्टी और एडजस्ट कर लो, ठीक है। तो आंसर आप लोग देख लो, A and B are correct answer, और मेरे ख्याल से सारे लोगों के आ गए थे। चलिए आगे बढ़ाएँगे क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर थ्री, ये मेरे को थोड़ा ठीक लगता है क्वेश्चन, कॉन्सेप्चुअली ठीक है, इसका आंसर बताएँ। देखिए इसमें वो क्या रहा है कि यहाँ पर ये जो आपका पिस्टन लगा हुआ है ये थोड़ा तिरछा है, है ना। ये यहाँ पर तो इसका क्रॉस इधर पर तो ऐसा है और यहाँ पर कुछ ऐसा सा है। यहाँ पर ये जो एंगल आपको दिया गया ये अल्फा दिया गया है। तो क्या करें अब, ये एरिया आपको दिया गया S naught I think, atmospheric pressure भी दिया गया है, एयर टेम्परेचर इज कांस्टेंट, ठीक है, friction is negligible, pressure of enclosed gas कैसे बताएँगे यार, ये तो मेरे को समझ ही नहीं आता। वर्टिकल डायरेक्शन में फोर्सेस बैलेंस करेंगे तो यहाँ पर आप कितना फोर्स लगाओगे, पी नॉट एरिया, एरिया यहाँ कौन सा लोगे, एस नॉट, और यहाँ पर कितना फोर्स लगाओगे, कितना फोर्स लगाएँगे भाई? हाँ जी, पी इंटू एस नॉट के बराबर ही लगाओगे, पक्की बात है। अभी आप देखो प्रेशर की वजह से जो फोर्स आएगा वो तो ये आएगा, और उसमें आप ये वाला बड़ा वाला एरिया ले सकते हो, ठीक है। तो आप यहाँ पर जो भी प्रेशर होगा उसमें इस एस से मल्टीप्लाई करोगे, लेकिन जब इसका वर्टिकल कंपोनेंट लोगे तो ये एंगल अल्फा हो जाएगा, तो ये बन जाएगा पी एस कॉस अल्फा, और S cos alpha is nothing but S naught. तो ये समझ में आ गई बात। तो आपको कुछ नहीं करना था यार, यहाँ पर से जो वर्टिकल फोर्स लगाते वो पी एस नॉट ही लगता, मतलब एरिया यही वाला लेना होता अपन को, ठीक है। अगर इधर वाला फोर्स चाहिए तो, तो इधर वाला प्रोजेक्शनल एरिया ले लेंगे, और इधर वर्टिकल फोर्स चाहिए तो वर्टिकल प्रोजेक्शन एरिया ले लेंगे, हॉरिजॉन्टल चाहिए तो हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्शन एरिया ले लेंगे। क्लियर रहेगी बात? तो इसे डरना नहीं था, ये बहुत फर्जी सवाल था, बस इसमें इतना ही दिमाग लग रहा था कि आपको ये बातें। हाँ जी, एम जी ले रहे ना अभी, अभी आपने कहा देखो ऊपर से फोर्स लगेगा कितना, P naught into S naught, यहां से एक फोर्स लगेगा कितना, P into S naught vertical, और यहां पर फोर्स कितना लगेगा, एम जी, ठीक है। और अगर ये इक्विलिब्रियम में है तो आप इक्वेशन क्या लिख दोगे, P naught S naught plus M G is equal to P S naught के बराबर, ठीक है। बस सिंपल सी बात, सॉल्व कर देंगे इसको, कर दिया जाए तो ये जाएगा ten to the power, calculation करने की आदत डालो तेजी से, twenty into ten to the power minus four, M G छह सौ, पी एस नॉट की value twenty into ten to the power minus four. जल्दी से पी की वैल्यू बताओ अपने आप, कैलकुलेशन हाथ से बहुत तेज करने की आदत डालो, फटाफट फटाफट। P gas into S naught upon cos alpha, हम्म ठीक है, ये भी ठीक है। ये, ये वाला फोर्स बता रहे हैं, क्या नाम है इनका, अविराज, ये वाला फोर्स। आगे आंसर कितना आंसर आया, ये सही है एकदम, ठीक है। प्रेशर ऑफ द, ये नहीं, the mass of the goods that must be put on the atmospheric pressure ten to the power five था, अच्छा, और एनक्लोज्ड गैस का प्रेशर कितना आ गया, four into ten to the power five, बढ़िया। The mass of the goods that must be put on the piston slowly so that the volume of the gas becomes half. वो कह रहा वॉल्यूम क्या हो जाए, आधा हो जाए, ठीक है, बढ़िया बात है। तो पहले कितना था, साठ था, है? पहले साठ किलोग्राम तो पहले से था ना, अभी आपने कितना और जोड़ दिया, छप्पन किलोग्राम और बढ़ा दिया, इसके ऊपर मास और रख दिया ऊपर से, तो प्रेशर बढ़ेगा उसके करस्पॉन्डिंग। तो कितना प्रेशर बढ़ेगा इस छप्पन किलोग्राम के करस्पॉन्डिंग, तो आप लोगों के five six zero M G upon area कितना है, twenty into ten to the power minus four, ये जीरो से जीरो हटाओ, कितना हो गया ये, Twenty eight into ten to the power four है
Ten to the power plus four.
Plus four, sorry. Pressure को होना चाहिए डबल, तो इसके करस्पॉन्डिंग जो प्रेशर आएगा वो कितना था? प्रेशर था टेन टू दी पावर, अरे सॉरी एक मिनट रुक जाओ, देखिए अभी उसने कहा कि वॉल्यूम को आधा करना है तो प्रेशर ऑब्वियसली डबल करना पड़ेगा। पहले प्रेशर कितना आ गया था? Four into ten to the power five है ना, पहला वाला प्रेशर इतना था, तो बाद वाला जो प्रेशर होगा, स्लोली का मतलब क्या हुआ? आइसोथर्मल, तो P one V one is equal to P two V two, तो जो फाइनल प्रेशर आएगा वो आपको मिलना चाहिए कितना? अरे मैं इसको कैलकुलेट ही क्यों कर रहा हूं, मैं पागल हो गया हूं क्या? ये वाला आंसर है दिल्ली। अरे अस्सी अपॉइंट ट्वेंटी करोगे तो चार टाइम्स आ जाएगा यार। हाँ कोई बात नहीं, मैं इसको फिफ्टी सिक्स को सॉल्व क्यों कर रहा था। तो ये फाइनल प्रेशर हो जाएगा आपका कितना? Two times, two into four into ten to the power five. अब फाइनल प्रेशर जो आपका आएगा, पहले वाला pressure plus M G upon A extra, पहले वाला प्रेशर कितना था? Four into ten to the power five, और प्लस नया जो मास आपने ऐड किया एम जी अपॉन एस की वैल्यू है twenty into ten to the power minus four. इसको सॉल्व करेंगे फटाफट एम जी की वैल्यू, एम की वैल्यू मिल जाएगी। ठीक है भाई, तो अस्सी किलोग्राम बिल्कुल सही बात, प्रेशर डबल करना है क्योंकि वॉल्यूम को आधा करना है, और ये बात आप इसलिए बोल पा रहे हो क्योंकि उसने यहाँ पर एक वर्ड दे रखा है स्लोली। डन, बढ़ाएं आगे। आंसर क्या आया था? AD, AD is right. ठीक है जी, गैल्वेनोमीटर हो गया सबसे, सारे लोगों ने कर लिया था ये गैल्वेनोमीटर वाला कि नहीं हुआ? हो गया सबसे, ठीक है। फिर भी चलो थोड़ी सी हिंट दे देते हैं। Galvanometer has a resistance of 96 ohm, full scale deflection is this, it can be used as an ammeter to provide to be used as an ammeter provided a resistance is added to it, correct range and resistance combination. तो करंट बढ़ा रहे हो तो रेजिस्टेंस तो लगाना पड़ेगा, लेकिन ये तो बहुत जानलेवा लगा, ये तो नहीं होगा, वैसे ही देख के लग रहा है मेरे को, इसको हटा दो, ये हो सकता है। ठीक है चलो अब देख लेते हैं। पहले करंट कितनी थी, ये आपके पास गैल्वेनोमीटर का रेजिस्टेंस दिया गया 96 ओम, ठीक है। इसमें करंट कितनी जा रही है आपके पास, 0.1 मिली एम्पियर। ये मैंने इसको बदल दिया, 100 माइक्रो एम्पियर को क्या लिख दिया, 0.1 मिली एम्पियर। आपको कितनी करंट, ये तो नहीं होना चाहिए मेरे ख्याल से, फिर भी चलो हम देख लेते हैं। हमने कहा भाई आपने करंट कितनी भेजी, 1.3 मिली एम्पियर, ठीक है। तो अभी आपको पता है गैल्वेनोमीटर में कितनी करंट जा सकती है, 0.1। तो यहाँ पर इधर से कितनी करंट भेजोगे शंट से, वन पॉइंट टू, पक्की बात, सवाल खत्म। यहाँ का आई, यहाँ का आर, यहाँ का आई, यहाँ का आर, तो आंसर बताओ। एट ओम दिख गया होगा, ट्वेल्व एट नाइन्टी सिक्स, तो एट ओम आंसर पहला दिख गया आपको। फिर कह रहा है कि टू पॉइंट फाइव अगर करनी है करंट तो कितना रेजिस्टेंस लगाना पड़ेगा, तो टू पॉइंट फाइव मिली एम्पियर है, पॉइंट वन इधर चली गई तो बाकी बची टू पॉइंट थ्री इधर आ गई, टू पॉइंट फोर इधर आ गई, तो आप फिर से अगले वाले के लिए लिखोगे point one into ninety six is equal to two point, और कम कर दो, आधा का चार कर दो, चार हो गया। ठीक है भाई, आगे तो सबका सवाल। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर हो गया बी डी। ठीक है, चलो भाई इसका बताओ क्वेश्चन नंबर फाइव का हो गया। एम्पियर्स लॉ लगेगा, ये एंगल से क्या फर्क पड़ेगा? कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हाँ भाई अभिराज जल्दी जल्दी कर लो। सी और ए गलत है इसका, ए सही है। हाँ बताओ जल्दी जल्दी बताओ अभिराज जी, तुम्हारा आंसर बताओ, तुम्हारा पिछला तो फर्जी था, ये वाला तो बताओ। ममता डन, ठीक है। फाइव का सी डाउट ओनली। अभिराज कहाँ चला गया भाई? सवाल करता नहीं है, बस डायलॉग मारता रहता है। बताओ इस सवाल का जवाब। ये सवाल मैंने अपने हाथ से बनाया है। ए और डी, आई की वैल्यू पूरी ले लोगे, आई कॉस सिक्सटी लोगे, डॉट प्रोडक्ट में लेंगे। कहाँ गया अभिराज? ये सवाल आंसर आने के बाद आएगा, मुझे पता है। हाँ, फाइव का सी क्यों नहीं होगा? Magnetic field at P will be tangential. हाँ भाई, वो अभिराज मैं ढूंढ रहा हूँ उसको, कहाँ है वो? ठीक है, अभी तक नहीं आया वो, पिछले सवाल को बोल रहा था फर्जी है, इस सवाल में गायब हो गया। ठीक है, तो अच्छा देखो बहुत सिंपल सी बात है, पहले केस समझ लो आप कि अगर ये आपने लूप लिया तो करंट कैसे भी डायरेक्शन में गुजरे, total amount of current crossing the loop सिर्फ म्यू नॉट आई में लिखी जाती है। तो ये स्टेटमेंट एब्सोल्युटली करेक्ट है। ठीक है, पहला स्टेटमेंट एम्पियर्स लॉ तो ऐसे ही लगेगा। एम्पियर्स लॉ बेसिकली फंडामेंटली क्या होता है, ये आपने लूप लिया, लूप को क्या करते हैं, एक एनक्लोजर से कवर कर देते हैं ऐसे। अब यहाँ से कोई भी करंट अगर इस एनक्लोजर को क्रॉस करेगी, वो करंट आप लेते हो, ठीक है। और डीएल किसका लोगे, इसका। तो integral mu B dot DL जब आप लिखते हो तो डीएल क्या है, इस लूप जो इमेजिनरी एम्पीरियल लूप लिया इसको लेना है आपको। और करंट कौन सी होती है, ये जो एनवलप आप इसको कवर करोगे, इस कर, इस एनवलप को क्रॉस करने वाली। और ये एनवलप आप रैंडमली कैसा भी ले सकते हो, इधर ले सकते हो, ऐसे ले सकते हो, ऐसे ले सकते हो, तो वो करंट के डायरेक्शन का कोई मतलब नहीं होता। तो म्यू नॉट आई तो आपका एकदम ये तो सही है ही। अब हमसे कहा गया बी की वैल्यू बताओ, mu naught I by two pi R कहाँ पर बतानी है, ये नहीं दिया गया क्या क्वेश्चन में, पॉइंट पी पर। अब यहाँ पर अगर आपको मैग्नेटिक फील्ड बतानी है तो कैसे बताओगे? अब कम से कम इस लॉ से तो नहीं बता पाएँगे हम, क्योंकि बी की वैल्यू हर जगह सेम ही नहीं है, तो हम इस फॉर्मूले का यूज तो नहीं कर सकते इस पर्टिकुलर लूप पर, क्योंकि बी की वैल्यू हर जगह अलग अलग आएगी तो बी बाहर नहीं आएगा, बी बाहर नहीं आएगा तो हम फंस जाएँगे क्योंकि बी वेरिएबल है। तो अभी हमें, लेकिन हमें वैसे भी पता है यार, इनफाइनाइट वायर से अगर कुछ पॉइंट आपको दे दिया जाए, यहाँ पर एक पॉइंट दे दिया जाए और ये एंगल, ये डिस्टेंस अगर मैं आपसे पूछूँ आर डैश, और आर डैश अगर आपको पता चल जाए तो आप बहुत आसानी से बताओगे कि mu naught I upon two pi R dash आएगा, नहीं आएगा? अरे उसके लिए आपको एम्पियर की जरूरत थोड़ी, आप पहले से पता है किसी भी इनफाइनाइट वायर से आर डैश परपेंडिकुलर डिस्टेंस पर मैग्नेटिक फील्ड क्या आ जाएगी, mu naught I by two pi R dash, ठीक है। तो अभी इज आर, इसने पूरा क्वेश्चन में छापने में मिसप्रिंटिंग कर दी क्या? तुम्हारे पास डीपीपी में क्या लिखा हुआ है? यही लिखा हुआ है, इज आर करेक्ट पूछना चाहिए मेरे ख्याल से, ठीक है। तो पहला वाला करेक्ट, दूसरा वाला गलत, ठीक है। क्यों गलत? क्योंकि आर की जगह आपको क्या लिखना पड़ेगा, ये आर है और ये एंगल आपका कितना था, ये एंगल था 60 शायद, तो ये 30 दिख रहा है और ये 90, तो R cos R sine 30, R by two आएगा इसकी जगह, ठीक है। तो आपका इसकी बी की वैल्यू अगर कोई पूछता तो आप बताते mu naught I by pi R, ठीक है। अब magnetic P, magnetic field at P will be tangent, अब इसके टेंजेंशियल होगी क्या लूप के मैग्नेटिक फील्ड? मैग्नेटिक फील्ड इस आर डैश के परपेंडिकुलर होगी, यहाँ पर ऐसे करके ये लूप बन रहा था, आर डैश के परपेंडिकुलर होगी, यहाँ पर ये जो लूप बनेगा इसके टेंजेंशियल होगी क्या?
ऊपर वाले के तो टेंजेंशियल है, नीचे वाले के टेंजेंशियल होगी क्या?
कट एक
देखो अभी टेंजेंट की डेफिनेशन तो पता होगी ना। टेंजेंट की डेफिनेशन क्या होती है? ये लूप लिया आपने कोई, ऐसे कोई भी लूप ले लिया, इस पर कोई दो बहुत करीब के पॉइंट लो, फिर उनको टच कराओ, उनको मिला दो, और वो पॉइंट जितने क्लोज ले सकते हो ले लो, तो उसे टेंजेंट कहेंगे। फिर से देखना, अभी ये मैंने लूप ले रखा है, अभी मैंने कहा लूप मेरे पास कोई अच्छा सा नहीं है, कड़ा वाड़ा पहने है कोई, पहने हो? हाँ मिल गया मिल गया, अरे आराम से भाई, ध्यान से देखिएगा, ये लूप है, अभी लूप से ये लाइन टेंजेंट है, ये, ये टेंजेंट हो ही नहीं सकती। अरे भाई इसमें एक ही पॉइंट है ना, लूप के टेंजेंट होने के लिए कॉर्ड, कॉर्ड बनेगी वो अगर आप पॉइंट दूर दूर करोगे तो। नहीं समझे बात, कॉर्ड का लिमिटिंग केस होता है टेंजेंट, ये इसकी कॉर्ड बनेगी क्या कभी? ये बनेगी कॉर्ड, अगर इसको थोड़ा सा आप शिफ्ट करो, पॉइंट्स को थोड़ा दूर करो तो कॉर्ड बनेगी। अरे आजा बेटे, समझ गए बात को? तो ये पॉइंट दूर होंगे तो कॉर्ड बनना चाहिए, कॉर्ड का लिमिटिंग केस टेंजेंट आएगा, क्लियर रहेगी बात। तो अभी इसका मतलब है कि field at P will be tangential, ये भी नहीं होगा। Resultant magnetic field due to infinite, ये आंसर तो सही है, ये तो अपन ने फाइंड ही कर लिया। बहुत धन्यवाद आपको, साधुवाद।
सर वो वाली लूप को इंटरसेक्ट भी नहीं करेगी,
क्या
वो मैग्नेटिक फील्ड जो है लूप को इंटरसेक्ट भी नहीं करेगी, जो हॉरिजॉन्टल लूप।
इस पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड तो आएगी ना कुछ ना कुछ, उस पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड तो आएगी, लेकिन वो दूसरे लूप के टेंजेंशियल होगी, इस लूप के, इस लूप के टेंजेंशियल आएगी, उस लूप के टेंजेंशियल नहीं आएगी। ठीक है, चले भाई आगे, ठीक है चलिए, चलो इसका आंसर आंसर एडी आ गया, देखिए क्या होगा आपको। चले हाँ भाई साहब, T is equal to zero, switch close, थोड़ा सा इसमें जागना था, हो गया कि नहीं हुआ?
माइनस
इसमें बहुत थोड़ा सा जागना था। ममता हो गया, चलो हो गया, बहुत ही बढ़िया। अमित कुमार हो गया। इसमें देखिए क्या है, इसमें अगर आप थोड़ा देख रहे हो, पहले से ये कैपेसिटर चार्ज है, ये कैप बैटरी की पॉजिटिव प्लेट, ये निगेटिव प्लेट, ये प्लस और ये माइनस। ये कैपेसिटर पर ऑलरेडी कुछ चार्ज है, सम चार्ज, और वो चार्ज कितना है, सी के बराबर है, है ना। तो अभी आपने कहा यहां पर माइनस सी चार्ज है और यहां पर प्लस सी चार्ज है।
Charge on the capacitor is zero at this time after the switch S is closed, ये तो चेक करना पड़ेगा आपको, ठीक है। Charge on the capacitor is zero very long time after the switch is closed, ये गलत बात है, क्योंकि ये अपने हिसाब से चार्ज भेज के इधर प्लस सी कर देगा, इधर माइनस सी कर देगा। नहीं समझे बात को। अरे ये पॉजिटिव प्लेट है तो पॉजिटिव प्लेट पर यहाँ पॉजिटिव चार्ज आएगा, तो इस पर प्लस सी कर देगा, इस पर लॉन्ग टाइम में माइनस सी कर देगा, तो सेकंड वाला तो हंड्रेड परसेंट गलत हो गया। Maximum charge on capacitor during the charging process is CE, ये मिसप्रिंटिंग है थोड़ा सा, ये सही होगा, ठीक है, वो तो सीई आना ही है फाइनली। तो during the process charging the charging current first decreases then increases एक्सपोन आइयो चार्जिंग करंट। अब देखो बस इसको कर देते हैं, बहुत देर हो गई, कर दिया जाए ना, ठीक है। इसका टाउ बता सकते हो सर्किट का, आरसी, एक ही आर एक ही सी, तो आरसी। तो क्योंकि इनिशियल वैल्यू क्या है, माइनस सी, इस प्लेट पर खेल रहे हैं हम, इनिशियल वैल्यू चार्ज की क्या है, फाइनल वैल्यू चार्ज की क्या है, प्लस सी। यार कमाल करते पांडे जी, माइनस सी क्यों, क्योंकि यहाँ से चार्ज ऐसे आएगा इस प्लेट पर, तो फाइनल चार्ज इस प्लेट पर हम चेक करेंगे। अगर मान लो आपको ऐसे दे दिया जाए, एक बैटरी दे दी जाए, रेजिस्टेंस दे दिया जाए, यहाँ स्विच दे दी जाए, ये कैपेसिटर लगा दिया जाए, तो हम क्या करते हैं, जैसे यहाँ से करंट ऐसे फ्लो करेगी, तो इस प्लेट के चार्ज को ही तो लिखते हैं क्यू, जिस पर पॉजिटिव चार्ज आएगा फाइनली, नहीं लिखते हैं, तो एक पर प्लस होता है एक पर माइनस होता है, तो इस प्लेट के चार्ज को जो बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जुड़ा होता है उसकी इक्वेशन लिखते हैं हम, ठीक है। और टाउ की वैल्यू कितनी हो जाएगी, आर सी के बराबर। अब क्या करें, अब किसी समय पर चार्ज लिखना है आपको, तो आपको पता है फर्स्ट ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन का सॉल्यूशन लिखना है आपको, और वो जनरल सॉल्यूशन आपको पता होना चाहिए। क्या सॉल्यूशन बनता है जी, Q at any time t is equal to Q final minus Q final minus Q initial e to the power minus t by tau. इसमें तो कोई दिक्कत नहीं, हमने रख लो वैल्यू, अपने को क्या है, तो वैल्यू रख ली जाए। Q final की वैल्यू क्या है जी, CE minus CE minus minus plus CE e to the power minus t by R C. Simplify कर लो तो Q की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास, CE को बाहर निकाल लें ना निकालें, ये टू सी है, सी बाहर आ गया, तो one minus two e to the power minus t by R C. अब आपसे जो पूछा जा रहा है बता दो, करंट की वैल्यू कैसे निकालोगे, डिफरेंस वैसे भी कैसे भी निकाल लेंगे अपने को क्या है। हाँ जी, डायरेक्ट लिख सकते हो, अगर आप इन्हीं स्विच बंद करते ही करंट लिख लो, तो इसमें करंट स्विच बंद करते ही कितनी आएगी, two E by R, final current आएगी जीरो, टाउ की वैल्यू है ये आपके पास, सवाल खत्म। करंट भी लिख सकते हो। तो अभी लेकिन ये तो सवाल खत्म नहीं हुआ, अभी तो सवाल शुरू हुआ है।
मैक्स देखो एक गलत हो गया, एक सही हो गया, ये गलत हो गया, ये सही हो गया। अभी पहला चेक करना है और आखिरी चेक करना है। आखिरी वाले के बारे में कमेंट बताएं आप, आई की वैल्यू क्या लिखोगे, डिफरेंशिएट कर लो, ज्यादा दिक्कत है तो। ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, वन जीरो हो जाएगा, टू बाहर आ जाएगा, e to the power minus T by R C. तो करंट देख रहे हो आप, एक्सपोनेंशियल डीके वाली करंट है, तो आपका ये गया काम से, ये वाला स्टेटमेंट गया, ठीक है। आरसी सर्किट नहीं आता, अनमोल गुप्ता, आरसी सर्किट तो यार कुछ है ही नहीं, एक ही फॉर्मूला सब जगह लगेगा और कोई दूसरा लगता ही नहीं, एक ही फॉर्मूला पूरा सर्किट हो जाते हैं। इसके अलावा मैंने आज तक किसी को कुछ पढ़ाया ही नहीं, एक लाइन लिखवाता हूं बस, ये याद रखना, बाकी सारे सवाल हो जाएंगे। और टाउ निकालना सीख लो बस। अब तो चलो, अब क्या कर सकते हैं, ठीक है। तो भाई करंट के बारे में तो क्या हो जाएगा, डीके कर रही करंट डायरेक्ट, हमेशा डीके करेगी, है ना, पक्की बात। करंट की शुरुआती वैल्यू कितनी है, T is equal to zero पर देखोगे तो कितनी करंट दिखाई देगी, टू सी के बराबर। कुछ छूट तो नहीं गया, कुछ छूटा है ना, हाँ मुझे लग रहा था। टू ई बाई are मैंने जो बोला था आपसे, इसका पोटेंशियल इतना, इधर से भी ई मिलेगा तो टू ई पोटेंशियल के two E by R current आ जाएगी, और करंट फाइनली जीरो होना है तो ये ऐसे कर जाएगी, ठीक है। और ये वाला चेक तो करो, करंट की वैल्यू जीरो कब होगी, जब वो कह रहा अगर टाइम इतना रखेंगे तो करंट जीरो आनी चाहिए, तो मैंने कहा रख लो, चार्ज में रख लो, तो टी बाई आर सी की वैल्यू बताओ, टी की वैल्यू कितनी है, R C L N two, ठीक है। तो e to the power minus T, T की value R C L N two by R C, ये कितना बन गया, कोई नहीं बता रहा, बोले वन बाई टू बन गया, तो वन माइनस वन जीरो हो गया, करेक्ट नहीं दिखा, पक्की बात, डन है। आपका फॉर्मूला सबसे आसान है सारे क्वेश्चन में, ठीक है भाई। ये क्वेश्चन, ये फॉर्मूला याद रखना, ये सब जगह लगता है, चार्जिंग हो डिस्चार्जिंग हो, और ये केवल चार्ज पे नहीं लगेगा, रेडियो एक्टिविटी में भी लगेगा, एल आर सर्किट में भी लगेगा, सी आर सर्किट में भी लगेगा, और अगर आप क्लर्क बन गए बैंक में तो वहां भी काम आएगा, केमिस्ट्री में भी लग जाएगा, हर जगह लग जाएगा। ये जनरलाइज्ड है रिजल्ट। खैर चलो, अब समय अपने पास इतना नहीं है कि हम बहुत डिटेल में जाएं। चक्रवृद्धि ब्याज बता रहे हैं हमारे हम्म, शिवांक जी, शिवांक ना त्रिपाठी जी, चलिए त्रिपाठी है ना, हाँ? सिंह, शिवांक सिंह हो आप, अच्छा हम बहुत दिनों से आपको त्रिपाठी समझते रह गए। ठीक है भैया, चलिए इधर वाले क्वेश्चंस पर आते हैं। टाउ कैसे फाइंड करते हैं, देखो आपको टाउ के बारे में एक बार बता देता हूं कैसे फाइंड करते हैं। ये मान लो कोई बैटरी दी गई है, ये रेजिस्टेंस दिया गया, यहाँ पर एक रेजिस्टेंस, एक हल्का सा हिंट दे देता हूँ, ये बैटरी दी गई, रेजिस्टेंस दिया गया है ना, और ये मान लो कोई कैपेसिटर दे दिया गया। अब इस सर्किट का टाउ फाइंड करना है, तो क्या करेंगे,
एक बैटरी
तरीका तो देखो, जो फंडामेंटल तरीका है वो तो ये है कि you will convert this circuit into a single battery, single resistance, single capacitor. अगर आपके सामने दो कैपेसिटर का सवाल आएगा तो वो या तो सवाल ऐसा देगा कि वो इंडिपेंडेंट कैपेसिटर को अलग-अलग डील कर सको, नहीं तो नहीं आएगा, नहीं तो नहीं आएगा, ठीक है। तो अभी इसमें क्या करना होता है, जैसे मान लो उसने एक बैटरी दे दी ई वन, ये रेजिस्टेंस दे दिया आर वन, ये रेजिस्टेंस दे दिया आर टू, ये दे दी ई टू, ये आर थ्री दे दिया कुछ मान लो, ठीक है। तो तरीका तो ये है कि पूरे को एक बैटरी एक कैपेसिटर बनाओ तो कॉम्बिनेशन ऑफ बैटरी का कॉन्सेप्ट लगेगा। लेकिन हम लोग इसको आसान तरीके से करने के लिए क्या करते हैं, क्योंकि हमें केवल आर इक्विवेलेंट चाहिए पड़ता है और हमें पता है कि टाउ की वैल्यू हमारे पास आती थी आर इक्विवेलेंट इंटू सी से आएगी, ठीक है। तो अभी हम कहते हैं यार बैटरी के कॉम्बिनेशन की क्या जरूरत है जब ईएमएफ चाहिए ही नहीं, तो बैटरी का ईएमएफ चाहिए क्या आपको? आर टाउ, टाउ समझते हैं ना, आर इक्विवेलेंट इंटू सी से लिखा जाता है। अब हमें बैटरी का ईएमएफ तो चाहिए ही नहीं उसमें, तो हम बैटरी को कंडक्टिंग वायर से रिप्लेस कर देते हैं और हम कहते हैं कैपेसिटर के अलावा, ये तो वो आ गया है, इजी नहीं है ये, टफ बोर्ड है, है ना। कैपेसिटर के अलावा क्या करेंगे, कैपेसिटर के जो किनारे थे उसके अलावा कितना टोटल रेजिस्टेंस है, इसको हम क्या करेंगे, कैपेसिटर को, बैटरी को क्या करेंगे, किससे रिप्लेस करोगे, कंडक्टिंग वायर से, है ना। अब इसका आर इक्विवेलेंट निकाल लोगे तो टाउ आ जाएगा आपके पास, बस सवाल खत्म, ठीक है भाई। आरसी शौर्य त्रिपाठी जी, चलो मैं देखूँगा, कोशिश करूँगा, कुछ हो सकेगा तो अच्छा आपके लिए कर दूँगा, ठीक है। शौर्य त्रिपाठी, ये भाई साहब एक छोटा सा सवाल है, लेकिन आंसर बहुत जल्दी देने होते हैं, तो बताओ पहला वाला का, किसका आंसर क्या आएगा। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का ग्राफ दिया गया है आपको, है ना, इसका आंसर आ गया सबका। देखिए आपको ये जो आपके पास आ रहा है मटेरियल, इसमें से आपको कम से कम 75% तो खुद कर ही लेना है, है ना। 75% आपसे होना चाहिए। ऐसा भी बनाया जा सकता है जिसमें से आपसे 25% ना हो टोटलिटी का, ठीक है। लेकिन अगर फिर लर्निंग नहीं होगी, बनाने को तो मैं बना दूँ आपसे एक भी क्या 10% भी ना हो, लेकिन क्या है कि लर्निंग तब होती है जब कुछ होता है कुछ नहीं होता, कुछ भी नहीं होता वो भी गलत है, सब कुछ हो जाए वो भी गलत है। तो वो बैलेंस बनाना बहुत जरूरी है जीवन में। अभी यहाँ पर सबसे ज्यादा क्या हो रहा है, ये पोटेंशियल ग्रेड सबसे ज्यादा इसमें कम आ रहा है, उससे ज्यादा ओए सेकंड नंबर पर ये पोटेंशियल है, सबसे ज्यादा ये पोटेंशियल है, तो v अक्रॉस सी टू सबसे ज्यादा है ना, और फिर v अक्रॉस सी थ्री और v अक्रॉस सी वन, यही है ना। क्या पूछा था हमसे, एरिया, तो हम एरिया बता देंगे यार, हमें पता है सीरीज में कैपेसिटर लगे तो चार्ज क्या होगा, सेम होगा। तो V is equal to क्या होता है, Q by C। तो मैं लिखूँगा epsilon naught A two by D, ठीक है। फिर मैंने इसको आगे लिख दिया ऐसे ही, तो ये आ जाएगा D Q by epsilon naught A three greater than D Q by epsilon naught A one. सबसे ज्यादा एरिया कौन सा है यार, उससे कम और सबसे कम हो गया, खत्म हो गई बात। उसमें एल आर और एल सी आर भी इंक्लूड कर दीजिएगा please. L C R A C में आएगा केवल, ठीक है। एल सी आर सर्किट जो आएगा बेटा अभिराज, वो इसमें आएगा, एसी में ही आता है डायरेक्ट, है ना। फिलहाल ये क्लियर है, इसमें कोई डाउट तो नहीं। आंसर बताओ कौन सा टिक करना था, बॉम्बे, देख के बताना ढंग से,
यस सर। ए थ्री बीच में होगा, ठीक
पक्का बॉम्बे पे टिक किया जाए, गलत हुआ तुम्हारी जिम्मेदारी।
है। ए थ्री तो बीच में ही होगा।
बॉम्बे इज करेक्ट, ठीक है भाई, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलेंगे हम लोग। कैफ, मैथ्स की डीपीपी नहीं मिली क्या? गुस्से गुस्से में लग रहा है कैफ मुझे कुछ, ठीक है। निरंजन कुमार, कृष्णकांत, आयुष गुप्ता, भाई इसका आंसर बताएँगे सब लोग तो मैं आपका, if the magnetic electric field between their plates is E one E two E three then electric field के बारे में कोई कमेंट बताओ जल्दी से, इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में बताएँ जल्दी। सवाल पर से दिखा दे रहा हूँ, ये सवाल था, आइडेंटिकल प्लेट सेपरेशन भी था, चलता क्यों नहीं है ये? आइडेंटिकल प्लेट सेपरेशन भी है, प्लेट का जो सेपरेशन है वो सेम है ना, ये भी नोटिस कर लीजिएगा। डी मैंने सेम लिया है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में क्या ख्याल है आपका?
डी के प्रोपोर्शन में जाएगा।
हम्म, we by D से बता दोगे यार, है ना?
हाँ भाई, वी बाई डी।
V by D is electric field, कोई इशू थोड़ी है, हो गया ना भाई सबका, ठीक है। बॉम्बे, बॉम्बे, ममता, अभिराज, बहुत ही बढ़िया, जयंत मौर्य, कृष्णकांत शर्मा, राजकुमार, निरंजन कुमार, आयुष, निशा, निश्चित, ठीक है भाई। मेरे को यार क्या दिखाई कम देता है, मुझे ऐसे जाके देखना पड़ता है। कृष्णकांत, अनीश, कैफ, सबका आंसर बॉम्बे है, तो फिर बॉम्बे पर भरोसा किया जाए, राजधानी पर चलो। ई वन ई टू सही है ये, वी बाई डी से पता लगेगा, बॉम्बे पर टिक कर दिया जा रहा है, बॉम्बे इज राइट। और किसे कैसे पता लगाएँगे?
V by D से, वोल्ट पर मीटर। इलेक्ट्रिक फील्ड का यूनिट ही याद रखो, इलेक्ट्रिक फील्ड का यूनिट होता है वोल्ट पर मीटर, तो फॉर्मूला अपने आप याद रहेगा। बस उसी से, मुझे भी उसी से याद है, मैं कोई कहीं से अलग से थोड़ी आया, मुझे भी उसी से याद रहता है, है ना। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। पैराग्राफ आपको दिया गया है और इसको एक बार देख लो। एक गेम होता है समय का, क्वेश्चंस अगर आधे घंटे में सॉल्व किया जाए तो वो क्वेश्चंस अपन को छोड़ने की आदत डालनी पड़ेगी। सच बता रहा हूं मैं, मतलब you have to solve a question maximum in five minute. कितना भी बड़ा क्वेश्चन है इससे ऊपर थोड़ी जाओगे यार आप, इससे ज्यादा अगर आप समय ले रहे हो और कर ले रहे हो सवाल को कि भाई साहब आज शुरू किए थे शाम तक खत्म हो ही जाएगा सुबह से, तो वो सवाल हमें नहीं करना है यार। एग्जाम में तो अगर आ गया और हमें आ गया कि हमें तो आता है, फिर इन्विजिलेटर जो कह रहा है कि उठ जाओ वगैरह, अभी एक घंटे रुको भाई। तो अभी देखो क्या दिया गया, A to B to C and back to A, PV diagram आपको दिख रहा होगा, ठीक है। ये कुछ टेबुलेटेड पूरा कर दिया गया है, डायग्राम को अच्छे से देख लो प्यार से, देख लिया। Heat given to gas, work done by the gas, ये सब कुछ लिख दिया गया है। मतलब ये question anybody can ask in chemistry also, ये लिख दिया गया है, सिंबल्स के नाम लिख दिए गए हैं। तो जब सिंबल्स के नाम लिख दिए जाते हैं तो क्वेश्चन Physics या केमिस्ट्री का नहीं रह जाता, हाँ, तब क्वेश्चन दोनों जगह सेम हो जाएगा, ठीक है। अगर जैसे हमारे यहाँ डब्ल्यू का मतलब क्या होता है, work done by gas, chemistry में क्या होता है, work done on gas, chemistry वाले गरीब आदमी है ना। और डेल्टा यू क्या होता है, delta U change in internal energy, यहां तक तो मामला ठीक है। क्यू क्या होता है, heat supply to gas, work done on gas. हम लोग ऐसा नहीं करते, हम तो कहते हैं गैस काम करेगी, हम नहीं करेंगे, हम एनर्जी देंगे भाई साहब एक बार, क्यों भाई, हाँ ठीक है।
कैसे करवाओ
चलो अब हम ऑप्शन पे जाते हैं। देखिएगा the entry that is negative, C E F G, चार ऑप्शन थे हमारे पास, सी ई एफ एंड जी, इसमें से कौन सी एंट्री नेगेटिव है ये पता करना है। बताओ भाई, पहले सी को पकड़ो तो डेल्टा यू आ गया ए टू बी प्रोसेस में। ए टू बी प्रोसेस में टेम्परेचर बढ़ रहा है कि घट रहा है? आपको पी इंटू बी से चेक करना है, ये बीस है और ये कितना है, अस्सी है, ठीक है, ठीक है, डन। तो अभी बीस और ये अस्सी, तो टेम्परेचर बढ़ रहा है, टेम्परेचर बढ़ रहा है तो इसका मतलब है सी तो हो गया पॉजिटिव, लगा दो। नेगेटिव वाला पूछा था उसने, हाँ, ई वाला बताओ, ई कौन है, ई है डब्ल्यू, बी टू सी, ये तो जीरो ही है, ये तो जीरो हो गया। और एफ को देखो कहाँ है, एफ है फिर से delta U, B to C के लिए, बी टू सी के लिए डेल्टा यू बताओ टेम्परेचर बढ़ रहा है कि घट रहा है? टेम्परेचर बढ़ रहा है तो डेल्टा यू पॉजिटिव। अब तो क्या कर सकते हैं, अब तो एक ही बचा है ना, जी बचा जी। सी टू ए के लिए क्यू, तो सी टू ए के लिए क्यू कैसे बताएंगे, ये तो बड़ा मुश्किल सवाल हो गया यार।
हाँ भाई, इसमें एक छोटी विंडो एक्स्ट्रा खुली हुई है, उसको बंद करो। नहीं, वो इधर जो खुली हुई है। हाँ बस अब ठीक है, मैं बच्चों के कमेंट्स ही नहीं पढ़ पा रहा हूँ। फिजिक्स वाले को एक बार समझौता कर, समझौता है भाई साहब, एकदम स्पष्ट समझौता है, है ना। लेकिन उन्होंने अपना मतलब वही होता है ना कि वो उन्होंने गाय पाली, उसका जो नाम वो चाहे रखें, हमने गाय पाली, हम अपनी गाय का अपने हिसाब से नाम रखेंगे। इसका मतलब ये थोड़ी है कि हमारे में विरोधाभास है, समझौता पूर्णता है एकदम। अरे भाई इसका आंसर तो बता दो, जी निगेटिव आएगा कि पॉजिटिव? अब देखो बहुत आसान होता है, Q is equal to जो हीट सप्लाइड टू दी गैस है वो दो हिस्सों में जाएगी, डेल्टा U प्लस W में, है ना। वर्क डन करेगी, कुछ अपना खुद खा जाएगी गैस एनर्जी को। तो मैंने कहा जब C से A जा रहे हो तो टेम्परेचर कम हो रहा है, टेम्परेचर कम हो रहा है तो डेल्टा U क्या है, नेगेटिव है। Work done by the gas compression हो रहा है, अगर गैस का कंप्रेशन हो रहा है तो, तो गैस तो धक्का मारेगी ना, कि गैस खींच लेगी किनारे को पकड़ के। किसी भी कंटेनर में गैस को रखोगे, बलून में गैस भर दी मान लो कोई, तो गैस इस पर ऐसे ऐसे फोर्स लगाएगी। और अगर मान लो कंप्रेशन हुआ तो वॉल्यूम इधर की तरफ शिफ्ट हुआ तो डिस्प्लेसमेंट अंदर की तरफ होगा, तो work done by this gas force negative हो जाएगा, तो वर्क निगेटिव हो गया, तो क्यू निगेटिव हो गया। तो पहला आंसर तो क्लियर हो गया कि जी आएगा। पहले का आंसर क्या आ गया, जी आ गया। ठीक है, ठीक है भाई, निगेटिव निगेटिव, बहुत ही बढ़िया, बिल्कुल सही। ठीक है, अब हम आगे बढ़ेंगे, अगला ऑप्शन देखते हैं। सॉल्व नहीं करना था उसको हमको, पॉजिटिव निगेटिव पूछा था तो इसका आंसर डी मतलब टी, ठीक है। इसके बाद अगला क्या था, if entry I is minus two hundred ten joule. वापस चलें, ये नोटिस कर लो आई की वैल्यू कितनी दी गई है। ये क्वेश्चन देखो आपको अपने हाथ से करना, मैं फिर से बता दे रहा हूं, मैं तो कर दूँगा सवाल, थोड़ा समय लेके करूँगा, कम समय लेके करूँगा, वो डिपेंड करता है, लेकिन आपको करना है, उसके बिना कुछ नहीं होगा, है ना। हो गए थे, ठीक है, मतलब कम से कम 75% आपको करना है, बाकी 25% तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक, तो अभी आई की वैल्यू माइनस टू हंड्रेड टेन जूल है, तो हमसे पूछा जा रहा है कि भाई साहब बताओ कौन सी गैस है। हमने कहा चलो देखते हैं उधर चल के वापस सवाल को। आ गए, आई कहाँ है, ये सी टू ए प्रोसेस का delta U, C to A process का डेल्टा यू। यहाँ से मैं डेल्टा यू लिखने जा रहा हूं, मैं लिखूँगा एन सी वी, डेल्टा टी, डेल्टा टी मुझे पता है, ये 40 है इंटू 4, तो डेल्टा टी मुझे पता है। डेल्टा यू भी मुझे पता है, दिया है सवाल में माइनस समथिंग करके कुछ।
Two hundred ten.
एन इंटू सी वी मुझे नहीं पता, ठीक है। अरे इसमें एन का नंबर ऑफ मोल्स नहीं दिए ना भाई, उसने नहीं दिए। और सीवी, अगर मुझे सीवी, अगर एन दिया होता तो मैं सीवी निकाल लेता, और सीवी जैसे ही मैं निकालता तो मुझे पता है सीवी की वैल्यू होती है एफ बाई टू आर के बराबर, तो एफ निकाल लेता। एफ आते ही मैं पता चल जाता कौन सी गैस है। डिग्री ऑफ, नहीं समझ आई बात। डेल्टा यू गिवन है अपने को, डेल्टा टी भी गिवन है अपने को, एन इंटू सीवी, दो चीजें अटक गई यहाँ पर। अगर उसने नंबर ऑफ मोल्स दे दिए होते तो हमें सीवी मिल जाता खट से, सीवी मिलते ही हम उससे वो निकाल लेते डिग्री ऑफ फ्रीडम, और डिग्री ऑफ फ्रीडम से हमें पता लग जाता कौन सी गैस है। क्लियर? तो आप गैस बता पाएंगे क्या इसमें? नहीं बता पाएंगे भाई, कहां बता पाएंगे? Can not be said without knowing the number of moles. बिना नंबर ऑफ मोल्स के कैसे बता दोगे यार?
क्यों?
टू का कर लो, कू में, कू में क्या भाई?
सर टी टू अगर एन आर के टर्म में निकाल,
आ जाओ आ जाओ आ जाओ, हाँ बोलो।
यहाँ टी टू को एन आर के टर्म में निकाल लेते हैं, P V is equal to N R T से,
PV is equal to T कहाँ है भाई?
N R T से। सर टी, टी टू तो ही निकाल रहे हैं, पी वी दिया हुआ है हमें,
एन कहाँ है तुम्हारे पास?
एन नीचे आके कैंसिल, कैंसिल होगा ना सर एन से।
एन से एन कैंसिल हो जाएगा।
हाँ, टी टू जब आप निकालो, निकालेंगे तो, तो एक सौ चालीस बटा एन आर।
और ये यार भाई साहब मैं तो मिस्टेक कर गया। हाँ सही कह रहे हो, सही कह रहे हो, रुक जा रुक जा रुक जा, हाँ बिल्कुल सही। क्या दिया गया था? आई की value minus two hundred ten, I am very sorry, I की वैल्यू आपको दी गई, डेल्टा यू की value minus two hundred ten joule दी थी ना। हाँ ये बन जाएगा आपके पास N F by two R T final minus T initial, ठीक है। अरे यार आई एम वेरी सॉरी, ये तो हो गया सवाल। हाँ अब देखना ये बन जाएगा N R T final minus N R T initial. अरे यार शिट, ज्यादा हीरो बन रहा था मैं, खुद ही उड़ गया, होता है कभी कभी। N F by two, N हट गया यहाँ से, एन आर टी फाइनल को यहाँ पर लिखोगे, फाइनल का मतलब ये वाला पॉइंट, तो पी इंटू बी से कन्वर्ट हो जाएगा वो, तो बीस आ जाएगा, बिल्कुल सही। और एन आर टी इनिशियल की वैल्यू चालीस इंटू चार से आ जाएगी, तो वो कितनी हो गई, ठीक है। पास्कल को क्या लिखते हैं भाई साहब, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर ही लिखते हैं ना, बढ़िया। तो फिर तो पता लग जाएगा यार। तो minus two hundred ten is equal to F by two, ये कितना आ गया,
एक सौ चालीस।
माइनस वन फोर्टी, तो सेवन आ गया ये। सेवन से कितनी बार, थ्री बार मोनोएटॉमिक आ गई यार, ठीक है, I am sorry, good one. Ideal gas equation से बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, ठीक है, हो जाता है कभी कभी। तो कैंट बी सेट विदाउट, ये गलत हो गया और आंसर आ गया मोनोएटॉमिक। डन, ठीक।